फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत किया जाता है Gillz Mentor online e learning channel पे। जैसे कि आप सब जानते हैं, हमारे जीके की सीरीज़ चल रही है, लेकिन आज हम आपके लिए एक जीके की सीरीज़ नहीं लेकर आए, हम आपके लिए एक स्पेशल क्लास लेकर आए हैं। इस स्पेशल क्लास में क्या है, आपको कुछ नई चीज़ों के बारे में जानने के लिए मिलेगा, जैसे कि एशियन गेम्स और ओलंपिक गेम्स। आप सबने पिछले पेपर्स का एनालिसिस देखा होगा, एशियन गेम और ओलंपिक गेम्स में से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो पेपर बहुत हमारे गवर्नमेंट पेपर हमारे बहुत नज़दीक आ रहे हैं, तो ये एक्स्ट्रा नॉलेज भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो चुकी है इस टाइम पे हमें लेनी चाहिए। जैसे कि एसएससी सीजीएल का पेपर भी चल रहा है, फोर्थ जून में पेपर में ओलंपिक गेम्स और एशियन गेम्स के बारे में भी पूछा गया और आरआरबी जेई के बारे में भी ओलंपिक ओलंपिक गेम्स और एशियन गेम्स के बारे में क्वेश्चंस आए हैं। तो इन सब के बारे में जानना भी ज़रूरी है। और इसके साथ साथ आज अब आप, आप लोगों का होगा टेस्ट। इस टेस्ट में मैंने आपको पॉलिटी, मिडीवियल हिस्ट्री और साइंस के तीनों के क्वेश्चंस दिए हैं। जिन्होंने पिछले लेक्चर्स देखे हैं हमारे जीके की सीरीज जो चल रही है उनको तो इसके आंसर्स पता होंगे, और जिन्होंने नहीं देखी उनको थोड़ा थोड़ा सा डाउट भी हो सकता है। आपको कोई भी डाउट होगा टेस्ट के रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, और आपको आंसर्स नहीं दिए गए जो क्वेश्चंस आज मैं आप लोगों से पूछूंगी, इसके आंसर्स आप लोगों को 24 आवर्स के बाद या तो कमेंट बॉक्स मिलेंगे, जो आपको नेक्स्ट लेक्चर में इस टेस्ट के आंसर्स प्रोवाइड किए जाएंगे। अपने अपने मार्क्स को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। ये टेस्ट का टेस्ट ज़रूरी क्यों है लेना, क्योंकि इस टेस्ट से आपको पता लगेगा कि आप कितने ध्यान से पढ़ रहे हैं और आपकी तैयारी कैसे चल रही है। इस टेस्ट में जिसके फिफ्टी, फिफ्टीन क्वेश्चंस हैं, जिसके मैक्सिमम ट्वेल्व क्वेश्चंस ठीक ना होए, मतलब उनकी प्रिपरेशन में कुछ गड़बड़ चल रही है, उन्हें और मेहनत डट कर करनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए आज की सीरीज़ को शुरू करते हैं। आज की हमारी स्पेशल क्लास को एशियन गेम्स के बारे में पहले जानेंगे, फिर ओलंपिक गेम्स के बारे में जानेंगे, उसके बाद आप लोगों का टेस्ट होगा। ठीक है, स्टार्ट करें। एशियन गेम्स, एशियन गेम्स की एब्रीवेशन क्या होती है? एशियाड। क्या होती है? एशियाड। एशियन गेम्स होते क्या हैं? ये कॉन्टिनेंटल मल्टी स्पोर्ट इवेंट है। वो मतलब क्या है? कॉन्टिनेंटल मतलब जो एशियन कंट्रीज हैं उनका क्या है? मल्टी स्पोर्ट इवेंट है, जो कि कब होता है? हमेशा चार सालों के बाद खेला जाता है। कब होता है? हमेशा चार सालों के बाद खेला जाता है। They were regulated by Asian federation. Asian Games federation क्या थी? इनको चलाती थी। कहाँ पर थी ये? न्यू दिल्ली इंडिया में। कब तक चलाती थी ये? अंटिल 1978 तक। जो हमारी एशियन गेम फेडरेशन थी वो एशियन गेम्स को खिलाती थी, मतलब रेगुलेट करती थी, मैनेज करती थी, जो कि न्यू दिल्ली इंडिया में थे सिर्फ 1978 तक। अब कौन मैनेज करता है? ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया, और एक कमेटी बनाई गई है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ही इसको री रिकॉग्नाइज करवाती है। ठीक है, कब से? 1982 से। आपको मैं हर नॉलेज क्यों प्रोवाइड कर रही हूँ? ताकि कोई भी क्वेश्चन आए एशियन गेम से वो आप लोगों का छूटे ना। हम चाहते हैं जो बच्चे Gillz Mentor से बहुत टाइम से जुड़े हुए हैं और उनके पेपर्स बहुत ही पास आ चुके हैं, उनका कोई भी क्वेश्चन एशियन, ओलंपिक या किसी भी किसी भी रिलेट टॉपिक से रिलेटेड छूटे ना। इसीलिए हम लोगों ने आज ये स्पेशल क्लास रखी है और जीके की सीरीज में हमने न्यू एडिशन की है कि आपको लास्ट में क्या है कि हर ऑर्गेनाइजेशंस नेशनल पार्क के बारे में बताना। ठीक है, इतना समझ में लग गया। उसके बाद nine nations have hosted the Asian Games. अब तक कितने नेशंस ने होस्ट किए? नाइन, और 46 नेशंस ने पार्टिसिपेट किया है इस गेम में। इसराइल ने ला इसराइल को एक्सक्लूड कर दिया गया था, उसकी एशियन गेम्स कब थी उसकी लास्ट पार्टिसिपेशन? 1974 में। ठीक है, एक याद रखना कौन सी कंट्री को या नेशन को एक्सक्लूड कर दिया गया था एशियन गेम्स में? इसराइल को कर दिया था। कब उसकी लास्ट पार्टिसिपेशन कब रही? 1974 में रही है उसकी लास्ट पार्टिसिपेशन। अब ये आपको मैंने तीन साल के बता दिए कि एशियन गेम्स कहाँ पर हुए हैं। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि डायरेक्ट आता है कि 2018 के एशियन गेम्स कहाँ हुए थे, 26 के कहाँ होंगे, 22 में कहाँ होंगे। ठीक है, और एक बात और याद रखना, हमारे फर्स्ट एशियन गेम्स जो थे वो कहाँ हुए थे? न्यू दिल्ली में हुए थे। और कब हुए थे? 1951 को हुए थे। ठीक है, ये आपका ये क्वेश्चन जो आपका अभी सबऑर्डिनेट कॉज ऑफ चंडीगढ़ का पेपर हुआ था संडे को 26 को, उसमें भी आया था कि फर्स्ट एशियन गेम्स कब हुए थे। ठीक है, आरआरबी के पेपर में भी आया था फर्स्ट एशियन गेम्स कहाँ पर हुए थे, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। शायद स्लाइड में ये चीज़ मेंशन नहीं की, हम्म मेंशन नहीं की हुई, तो याद रखना कि न्यू दिल्ली में फर्स्ट एशियन गेम्स हुए थे और कब हुए थे? 1951 में हुए थे। ठीक है, 2018 में एशियन गेम्स कहाँ पर हुए थे? जकार्ता में हुए थे। ठीक है, ऑप्शंस में जकार्ता ही आएगा, पेलमबंग नहीं आएगा क्योंकि जो क्वेश्चन आए थे उसमें जकार्ता ही आया हुआ था। टू था, पर मैंने दोनों लिख दिए हैं क्योंकि दोनों में हुए थे, कुछ गेम्स जकार्ता में हुए थे, कुछ पेलंगम में हुए थे। और ये कहाँ पर है? इंडोनेशिया में। 2018 के कहाँ हुए थे? जकार्ता, इंडोनेशिया। 2022 के कहाँ होंगे? चाइना में, हैंगझोउ में। 2026 में न्यूयॉर्क, जापान। आपका कहीं कोई भी पूछ ले आपसे, आपका क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। ठीक है, तीन साल के पता लग गए, हमेशा चार सालों के बाद एशियन गेम्स खेले जाते हैं। एशियन गेम्स के बारे में सबको पता लग गया होगा। अब हम बढ़ते हैं ओलंपिक गेम्स की तरफ। ये वाई है, ओलंपिक गेम्स की तरफ बढ़ते हैं। ओलंपिक गेम्स के दो हिस्सों में होती है, समर ओलंपिक्स की जाती है और विंटर ओलंपिक्स की जाती है। ये भी क्या है, चार सालों के बाद खेले जाते हैं। लेकिन इसमें क्या है, जो समर और विंटर होते हैं इनमें क्या होता है, टू इयर्स का गैप होता है। मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे समर ओलंपिक्स कब हुए, सिर्फ ये हुए नहीं है, कुछ हुआ भी है, पर आपको मैं एग्जांपल समझा रही हूँ। समर ओलंपिक्स हुए 2018 में, तो विंटर ओलंपिक्स कब होंगे, 2020 में क्या होंगे हमारे विंटर ओलंपिक्स। फिर दो सालों के बाद मतलब 2022 में क्या होंगे, समर ओलंपिक्स। तो इसका क्या मतलब हुआ, पहले हमारे हुए 18 में, फिर हुए 22 में, तो कितना गैप हुआ, फोर इयर्स का। और समर और विंटर ओलंपिक में कितना गैप हुआ, टू इयर्स का। दोबारा समझाती हूँ इस लाइन का क्या मतलब है, ध्यान से समझिए। 2018 में जैसे हमारे समर ओलंपिक्स हुए, ठीक है, विंटर ओलंपिक्स कब होंगे, 2020 में। कब होंगे, 2020 में विंटर ओलंपिक्स होंगे, ठीक है। उसके बाद हमारे समर ओलंपिक्स कब होंगे, 2022 में। तो समर और विंटर ओलंपिक्स में टू इयर्स का गैप आ गया। वैसे कितना गैप आया समर और समर में, फोर इयर्स का, ठीक है। ये समझ में लग गई इतनी बात कि इस लाइन का क्या मीनिंग हुआ कि summer Olympics are held held every four years with the summer and winter games alternatively by occurring every four years but two years apart. इस चीज का मतलब समझ लग गया ना, every four year but two years apart का मीनिंग आपको समझ लग गया होगा। आगे बढ़े, उसके बाद फाउंड किसने की थी international Olympic committee, Pierre de Coubertin ने, कॉबर्टिन ने फाउंड की थी। कब, 1894 में, ठीक है। और फर्स्ट गेम्स कब हुए थे हमारे, एथनीज में 1896 में। पहले ओलंपिक गेम्स हुए थे एथनीज 1896। एथनीज का है ग्रीस में, ठीक है। ओलंपिक मूवमेंट क्या क्या कंसिस्ट करती थी हमारी, International Sports Federation, National Olympic Committee and organising committee of each specific Olympic Games, ठीक है। बहुत सारे रिचुअल्स होते हैं जब भी ओलंपिक गेम स्टार्ट होती है, जैसे कि ओलंपिक फ्लैग और टॉर्च का, और ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनीज होती हैं। जो सिंबल है ओलंपिक गेम का उसको हम क्या कहते हैं, ओलंपिक रिंग्स कहते हैं। पांच रिंग्स होती हैं, आगे आपको मैं दिखाती हूँ कि ओलंपिक फ्लैग्स में पांच रिंग होती हैं। ये पांच रिंग क्या बता रही होती हैं कि अफ्रीका, अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप, मतलब हमारे फाइव कॉन्टिनेंट्स को रिप्रेजेंट करती हैं, अफ्रीका, अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप। जो हमारा कौन कौन से कलर होते हैं, blue, yellow, black, green and red over a white field forms the Olympic. कौन कौन से कलर होते हैं, yellow, black, green and red. Blue, yellow, black, green and red colours होते हैं। रिंग्स होती हैं, क्या रिप्रेजेंट करती हैं, हमारे फाइव नेशंस को रिप्रेजेंट करती हैं।
अब ये देखिए 1896 में हमारे फर्स्ट ये रहा फ्लैग। पहले आप फ्लैग देख लीजिए, फाइव रिंग्स हैं, ब्लू, ब्लैक, रेड, येलो और ग्रीन, जो कि हमारे फाइव नेशंस को रिप्रेजेंट करती हैं। फाइव कॉन्टिनेंट्स को, सॉरी हम यहाँ नेशन वर्ड नहीं यूज कर सकते, फाइव कॉन्टिनेंट्स। कौन कौन से कॉन्टिनेंट्स हैं? अफ्रीका, अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप को रिप्रेजेंट करती हैं। 1896 में फर्स्ट ओलंपिक गेम्स हुई थी, कहाँ हुई थी? एथनीज ग्रीस में हुई थी। ये क्वेश्चन आपको उस आरआरबी जेई में पूछा गया था। 2018 में ओलंपिक गेम्स जो थी वो विंटर ओलंपिक्स थी, कहाँ हुई थी? पायोचोंग में, दैट इज साउथ कोरिया में। 2020 में टोक्यो में होंगी, जापान में समर में, उसको हम क्या बोलेंगे? समर ओलंपिक्स। ठीक है, देखा ना आपने, 18 में विंटर, 20 में समर, दो साल का गैप हो गया। अब दो साल का गैप विंटर और समर के बीच में, पर अगर हम विंटर टू विंटर देखेंगे ओलंपिक गेम्स, चार साल हो गए, तो 18 टू 22। 22 में कहाँ होंगी? बीजिंग चाइना में, 24 में पेरिस में और 28 में लॉस एंजल्स में। ये आपको याद रखने हैं, किसी भी पेपर में आपसे ये पूछे जा सकते हैं। आरआरबी NTPC में भी ये क्वेश्चंस आ सकते हैं, एसएससी में भी आ सकते हैं, MARKFED में भी, PSBE CLERK में भी, और बाकी सारे किसी भी गवर्नमेंट में आ सकते हैं, क्योंकि ये एशिया और ओलंपिक गेम्स के क्वेश्चंस बहुत आ रहे हैं, आपके पंजाब के एग्जाम्स में भी बहुत आते हैं। मैं आपको बार बार रिपीट कर रही हूँ, इसको छोड़ना मत। ये क्लास को अगर आपको अच्छी लग रही है लाइक और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि आपका फ्रेंड्स का भी कोई भी क्वेश्चन एशिया और ओलंपिक गेम्स से ना छूटे। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे टेस्ट को। आज के टेस्ट को ये आपके तीनों तीनों जो हमने जीके की सीरीज चलाई हुई है उसमें से है और आपको आंसर्स नहीं दिए जाएंगे, तो इसलिए मैं आज जल्दी जल्दी से क्वेश्चंस को बोलूँगी। आप लोग आंसर्स अपने कमेंट बॉक्स में करना, जो अपने नोटबुक पे लिख लीजिए। जब आपको इसके आंसर्स प्रोवाइड होंगे चेक करके अपने मार्क्स को कमेंट बॉक्स में किए। अगर आप नहीं भी करते आपको खुद को पता होता है कि आपकी तैयारी क्या है, कैसे चल रही है। चलिए, the word liberty in the preamble has been taken from which revolution? French, Russian, American, none of the above. ये फर्स्ट क्वेश्चन है। जो लिबर्टी वर्ड है जो प्रियम्बल में है वो कौन सी रेवोल्यूशन से लिया गया है? फ्रेंच, रशियन, अमेरिकन या नन ऑफ द अबव। मैं सिर्फ टू टू थ्री सेकेंड्स के लिए आपको क्वेश्चन दिखाऊंगी, आप जल्दी से इसके आंसर्स कर लीजिए। ठीक है, जिनको सोचने के लिए टाइम चाहिए वो वीडियो को पॉज करें वहां पर और उसके आंसर्स को, ऑप्शंस को देखें। Next, in which case it was declared that preamble is the part of our constitution. किस केस में बताया गया था कि प्रियम्बल क्या है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है? Berubari union case 1960, Kesavananda Bharati case 1973, LIC of India case 1995, none of the above. कौन से केस में बोला गया है कि प्रियम्बल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का क्या है, हिस्सा है? मैच द फ्लोइंग, कुछ कॉन्स्टिट्यूशंस को हमने कहाँ से बोरो किया, डीपीएसपी को कहाँ से बोरो किया? Fundamental rights, fundamental duties, concurrent list. Sources USA, Australia, Ireland, USSR. आपने इनको मैच करना है कि हमने फंडामेंटल राइट्स कौन सी कंट्री से बोरो किए हैं। ठीक है, इसमें आपके बोरिंग वाले भी हो जाएंगे।
Next, which article in the constitution consist of that the two members in the Lok Sabha should be Anglo Indian? किस आर्टिकल में बोला गया है कि जो लोकसभा में दो मेंबर्स को जो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है कि वो एंग्लो इंडियन होने चाहिए? Article 80, article 331, article 370, article 33 triple three. कौन से किसमें आप लोगों को बोला गया है? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल में ये चीज़ लिखी गई है कि प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट जो दो मेंबर्स को नॉमिनेट करता है वो एंग्लो इंडियन होने चाहिए। Next, which of the following appointment is done by the president? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों से पिछले क्वेश्चंस हो गए होंगे जो फोर क्वेश्चंस कराए हैं, जिन्होंने तो जीके की सीरीज रेगुलर जो देख रहे हैं Gillz Mentor के चैनल पे, उन, उन्हें तो वो क्वेश्चंस पता होंगे, उनके आंसर्स पता होंगे। जो नहीं देख रहे मैं उनको वैसे सजेस्ट करूँगी कि वो भी वो सीरीज को देखें ताकि आप लोगों को भी तैयारी बहुत अच्छी से हो। और जो हम आपको ये क्वेश्चंस करा रहे हैं ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, किसी बुक से नहीं उठाए जाते ये क्वेश्चंस को, प्रीवियस ईयर उठा, उठाया हुआ है सारा, ठीक है। और कुछ आपको जो इम्पोर्टेंट है जो आ सकते हैं किसी क्वेश्चन से रिलेटेड आप लोगों को वो भी साथ में करवाए जा रहे हैं। तो आप लोग Gillz Mentor पे भरोसा रखें, आप लोगों को खुद बर खुद ही अभी तक पता लग गया होगा कि जो सीरीज अभी हमने थोड़े से लेक्चर्स किया उसी में से ही बहुत क्वेश्चंस आप लोगों को पूछे गए हैं। जो आपका, अ, सबॉर्डिनेट कॉज ऑफ चंडीगढ़ का पेपर हुआ था, जेई में भी आए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Which of the following appointment is done by the president? PM, chief justice of India, chief justice of air force and army, speaker of Lok Sabha. कौन सी अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है इसमें से? Who has the authority to remove the vice president from his office before the expiry of his term? पहली बात आप मुझे एक बताना कि वाइस प्रेसिडेंट को क्या बोला जाता है और वो किस, किसका पार्ट होता है, कौन सी पार्लियामेंट का, ठीक है। का-, किसके पास अथॉरिटी है कि वो वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव कर सकता है? राज्यसभा के पास, पार्लियामेंट के पास, लोकसभा के पास कि सुप्रीम कोर्ट के पास? यहाँ ना सुप्रीम कोर्ट है, टी है, सुप्रीम कोर्ट किसके पास अथॉरिटी है? Who elects the vice president? Vice president की इलेक्शन कौन करता है? The same electoral college which elects the president. आप लोग मुझे साथ में ये भी बताएंगे प्रेसिडेंट का इलेक्टोरल कॉलेज में क्या होता है, आप लोगों को ये भी बताया जा चुका है। Members of Rajya Sabha, electoral college consisting of the members of parliament and members of parliament at the joint meeting. एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछती हूँ, पार्लियामेंट कंसिस्ट ऑफ, पार्लियामेंट किस किस चीज़ से बना हुआ है, ठीक है। ये क्वेश्चन इसमें प्रेसिडेंट का इलेक्टोरल कॉलेज और आपने बताना है कि मैक्सिमम मेंबर्स कितने होते हैं राज्यसभा के और प्रेजेंट मेंबर्स इस टाइम कितने हैं राज्यसभा के। ये फोर क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन के साथ साथ आपको इन फोर क्वेश्चंस का भी आंसर देना है। मैं उम्मीद करती हूँ अपने ध्यान से सुने होंगे ये चारों क्वेश्चंस। मैं रिपीट कर देती हूँ। इलेक्टोरल कॉलेज प्रेसिडेंट का पूरा डिटेल में बताना है आप लोगों ने।
Maximum members of Rajya Sabha, present members of Rajya Sabha और parliament consist of, parliament consist of Rajya Sabha, Lok Sabha, president और ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, ऑप्शंस दे दिया मैंने लास्ट क्वेश्चन के बाद आप लोगों को। Rule of law, law making procedure, single citizenship and parliamentary system are borrowed from. ये सब चीज़ें हमने कौन सी कंट्री से बोरो की हैं? क्या क्या? Rule of law, law making procedure, single citizenship and parliamentary system कहाँ से बोरो किया है? यूके, यूएसए, यूएसएसआर, ऑस्ट्रेलिया। कहाँ से बोरो किया है ये सब चीज़ें? Who among the following battle of Khanwa was fought? Battle of Khanwa किसके बीच में खेली गई थी? Babur and Rana Sanga, Babur and Ibrahim Lodi, Akbar and Rana Sanga, Humayun and Rana Sanga. किसके बीच में बैटल ऑफ खनावा हुई थी, कब हुई थी और बैटल ऑफ खनावा कहाँ पर हुई थी? ठीक है, ये क्वेश्चंस भी आप लोगों ने मुझे इसके साथ साथ बताने हैं, क्योंकि मैंने जब ये क्वेश्चन आप लोगों को करवाया था तो उसमें भी ये चीज़ें आपको डिटेल में करवाई गई थी। और ये बैटल ऑफ खनावा का क्वेश्चन आरआरबी जेई में पूछा गया था, जिन्होंने एनालिसिस देखा है आरआरबी जेई का, उन्हें खुद ब खुद ही समझ लग गया हो गया। Which among the following books was authored by a lady of the Mughal royal house? Baburnama, Akbarnama, Humayunnama, Badshahnama. कौन सी इसमें से बुक है जो कि एक लेडी के द्वारा लिखी गई थी? कौन सी लेडी थी? मुगल रॉयल हाउस की लेडी के द्वारा। The biggest single celled organism is called yeast, Amoeba, Acetobacter, Acetobacteria. Biggest single cell organism किसको बोला जाता है? The power house of cell is called cell wall, mitochondria, ribosomes, nucleus. Power house of cell किसको बोला जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम्स में आता है ये क्वेश्चन और पूछा भी जा चुका हुआ है। पावर हाउस ऑफ सेल किसको बोला जाता है? सेल वॉल, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम्स के न्यूक्लियस को। किसको बोला जाता है power house of the cell? The control unit of cell is, control unit of cell किसको बोला जाता है? न्यूक्लियस, सेल वॉल, साइटोप्लाज्म के all of the above. Control unit of cell किसको बोला जाता है? न्यूक्लियस को, सेल वॉल को, साइटोप्लाज्म को, कि इन सबको? आगे, what kind of soil is treated with gypsum to make it suitable for cropping? Soil को किससे जिप्सम के साथ ट्रीट किया जाता है? किस तरह के सॉइल को जिप्सम के साथ ट्रीट किया जाता है ताकि वो क्रॉपिंग के लिए क्या हो जाए, सूटेबल हो जाए? Alkaline soil, acidic, waterlog या soil with excessive clay content. Last question आपके टेस्ट का, typhoid fever is caused by virus, bacteria, fungus, allergy. Typhoid fever किसके द्वारा किया जाता है? वायरस के द्वारा, बैक्टीरिया, फंगस के एलर्जी। ठीक है, ये थे आपके टेस्ट के क्वेश्चंस 15। आंसर इसमें से मैंने किसी के भी नहीं प्रोवाइड किए, किसी भी क्वेश्चन के भी। आप लोगों को वीडियो की स्टार्टिंग में बता दिया गया है कि 24 आवर्स के बाद आपको इसके आंसर्स प्रोवाइड किए जाएंगे या फिर नेक्स्ट लेक्चर में इसके आंसर्स को प्रोवाइड किया जाएगा।
उम्मीद करते हैं आप लोगों को टेस्ट और आज की ये हमारी स्पेशल क्लास पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो लेक्चर को शेयर करें और लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्या करें, प्रेस करें, ताकि आपको हर न्यू लेक्चर की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिले।